हमारे साथ बीजेपी के नेता pravin darekar हैं। कल ही jayant patil एक बयान दे रहे थे कि जिस तरीके से eknath shinde गुट के मंत्री लगातार ajit pawar पे हमला कर रहे हैं, ajit pawar के विभाग के बारे में बोल रहे हैं। अगर हम उल्लेख करें जिससे तानाजी सावंत ने पहले स्टेटमेंट दिया और उसके बाद गुलाबराव पाटिल कहा कि जो वित्त विभाग है वो कहीं ना कहीं नालायक है, अच्छा काम नहीं करता। उनका ये कहना है कि eknath shinde गुट ajit pawar को बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है mahayuti से, ताकि सीट शेयरिंग के वक्त ज़्यादा से ज़्यादा mahayuti में सीट उनके खाते में आ सके।
मुझे लगता है कौन सा भी नेता बोलने से mahayuti में कोई भी दरार निर्माण नहीं हो सकती। mahayuti के कोई भी नेता बाहर नहीं जाएंगे। जब तक अजीत दादा, eknath shinde और देवेंद्र जी इनकी स्टेटमेंट नहीं, तब तक मुझे लगता है ये सब जो स्टेटमेंट दे रहे हैं वो निराधार है, किसी भी तरह का आधार उस स्टेटमेंट को नहीं है। और मुझे लगता है jayant patil ने अपनी चिंता करने की आवश्यकता है, क्योंकि jayant patil भी बाहर कैसे जाए इसके ऊपर नजर रख के रोहित पवार है ही। इसलिए एक मेला हुआ था, उसमें jayant patil को निकालने की साजिश थी और शशिकांत शिंदे को प्रदेशाध्यक्ष बनाने का सुप्रिया सुले, रोहित पवार इनका मकसद था। लेकिन तभी jayant patil उस मेले में मुझे चुनाव तक रहना है, इसी तरह की याचना की। मुझे लगता है खुद का देखो, खुद को बाहर निकालने के लिए राष्ट्रवादी sharad pawar के युवा नेता और वहां से कोशिश हो रही है, उसके ऊपर ध्यान रखो। अजीत दादा की चिंता आपको करने की आवश्यकता नहीं, mahayuti सब साथ में है, साथ में रहेंगे।
दूसरा सवाल यह है कि गढ़चिरौली में शुक्रवार के दिन अजीत दादा पवार ने जनसम्मान यात्रा के दौरान ये कहा कि किसी के भी घर में जाकर घर में राजनीति लाना ये अच्छा नहीं होता। इसका सबक वो खुद सीख चुके हैं और अभी वो ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए। जनता को किसी के घर में राजनीति लाना अच्छा नहीं लगता। उन्होंने खुद का उदाहरण दिया, क्योंकि धर्मराव बाबा आत्राम की जिस तरीके से बेटी भाग्यश्री आत्राम sharad pawar गुट के रास्ते पर है, इस तरह की खबरें हैं, उसमें उनका बयान है। दादा को रियलाइज हो रहा है कि उन्होंने गलती की बारामती में चुनाव लड़ के।
नहीं, अजीत दादा एक स्पष्ट तौर पर वक्तव्य करने वाला नेता जाना जाता है और जब जब गलती हुई तब तक उन्होंने प्रायश्चित लिया है, अपनी गलती कबूल की है। मुझे लगता है अभी भी उनको कुछ लगा होगा तो उन्होंने उसी तरह की बयानबाजी की है। और मुझे लगता है घर तोड़ना फोड़ना ये तो पवार साहब की माहिरी उसमें है, क्योंकि मुंडे साहब का घर फोड़ना हो, महाराष्ट्र के अनेक जो नेता हो उनके घर फोड़ना हो, यह पवार साहब की असली राजनीति है। वह तोड़ा तोड़ी में वो राजनीति समझते हैं, इसलिए अभी आत्राम के बेटी को अपने बाप से जुदा करने का एक पाप का काम पवार साहब के नेतृत्व में उनकी पार्टी कर रही है।
लेकिन ये होते हुए जब अजीत दादा खुद कहते हैं कि घर तोड़ना या घर में राजनीति लाना अच्छा नहीं, क्योंकि वो उनको खुद को इसका अनुभव हो रहा है कहीं ना कहीं कि उसका खामियाजा, उनका नुकसान उनको बारामती में उठाना पड़ा, इसलिए वो कहने कि अब ऐसी राजनीति चलती नहीं, जनता पसंद नहीं करती।
नहीं, मुझे लगता है राजनीति में तो उथल पथल तो होती है, यहाँ से वहाँ घर में दरार होती है, लेकिन राजनीति में कोई सक्सेस होता है कहीं नहीं होता है, वो प्रासंगिक रहता है। और मुझे लगता है अजीत दादा को तभी वैसा लगा होगा, लेकिन विधानसभा में उसमें बदलाव होकर अजीत दादा को भी अच्छी तरह से यश मिल सकता है।
ये भी खबरें बार बार चलती रहती हैं कि अजीत दादा पवार को mahayuti में 30 या 35 सीट मिल सकती हैं, जो सम्मानजनक सीट की ज़रूरत है, जैसे लोकसभा में हुआ वैसे यहाँ पर भी होने की गुंजाइश बहुत ज़्यादा है।
नहीं, मुझे लगता है अजीत दादा को अच्छी तरह से सीट मिलेगी। जिस विधानसभा में विधायक जो जो पार्टी के है उसको प्रायोरिटी रहेगी, तो अजीत दादा के भी 40 के ऊपर आमदार है, विधायक है, तो उनको अच्छी तरह से mahayuti में सीट मिलेगी, मुझे उसमें कोई शंका नहीं लगती है। अजीत दादा भी एक कद्दावर नेता है और उनके पार्टी का सम्मान mahayuti 100% करेगी, इसके ऊपर मेरा भरोसा है, विश्वास है।
धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। कैमरामैन देवेंद्र के साथ समीर भीसे, IndiaTV, Mumbai.